हम अक्सर ये कहावत सुनते हैं कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब। लेकिन आज के समय के हिसाब से अगर देखा जाए तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको नवाब बनना है तो उसके लिए पढ़ना लिखना ही ज़रूरी है। नवाब से मेरा मतलब ये नहीं है कि हम राजे रजवाड़ों के बारे में कुछ बात कर रहे हैं। नवाब से हमारा मतलब है कि खूब पैसा कमाने वाले और खूब सारी धन दौलत के मालिक आप ज़रूरी नहीं है कि तभी बन सकते हैं जब आपने कोई बड़ी डिग्री या डिप्लोमा ले रखा हो। एक्चुअली आज का ज़माना वो है जब पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा स्किल इम्पॉर्टेंट है और इस दुनिया में कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिन्होंने पढ़ाई लिखाई के बिना भी अरबों खरबों की संपत्ति जोड़ ली है। और आज के इस वीडियो में हम आपको उन्हीं दुनिया के टॉप अमीर लोगों के बारे में बताने वाले हैं जिनके पास कोई डिग्री नहीं है। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारे इस वीडियो की, जिसमें सबसे टॉप पोजीशन पर हैं बिल गेट्स। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के लिए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की पढ़ाई उन्होंने बीच में ही छोड़ दी। बिल गेट्स को बचपन से ही कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का शौक था। सिर्फ 13 साल की उम्र में उन्होंने बड़े बड़े सॉफ्टवेयर बनाने शुरू कर दिए थे। यही नहीं, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के 5 साल पहले से ही बिल प्रोग्रामिंग एक्सपर्ट थे। 1975 में बिल गेट्स ने अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ दी और अपने फ्रेंड पॉल एलन के साथ माइक्रोसॉफ्ट को आगे बढ़ाने में जुट गए। बिल गेट्स आज दुनिया के सबसे अमीर लोगों में शुमार है। ओपरा विनफ्रे, ये नाम आपने जरूर सुना होगा। ये एक ऐसा नाम है जो बड़े से बड़े लोगों को बड़ी आसानी से कोई भी सवाल पूछ लेता है। जी हाँ, ओपरा विनफ्रे भी अपने आप में एक बेहद सक्सेसफुल पर्सनालिटी हैं। ओपरा विनफ्रे को शुरुआत से ही मीडिया में बहुत रुचि थी। स्कूल में स्टेज पर भाषण देना और अन्य मीडिया संबंधित चीजें विनफ्रे की फेवरेट थी। कुछ टाइम उन्होंने लोकल रेडियो स्टेशन में नौकरी भी की। जब ये अपनी यूनिवर्सिटी की पढ़ाई कर रही थी तब इनको मीडिया में अच्छी नौकरी मिली और उन्होंने अपनी पढ़ाई को छोड़कर मीडिया में करियर बनाने का फैसला लिया। आज विनफ्रे वर्ल्ड की सक्सेसफुल मीडिया पर्सनालिटीज में गिनी जाती हैं। माइकल डेल, डेल के कंप्यूटर्स तो आप बहुत यूज करते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि इस कंपनी की स्थापना करने वाले माइकल डेल के पास कोई प्रॉपर डिग्री नहीं है? माइकल डेल ने सिर्फ 19 साल की उम्र में ही कॉलेज बीच में छोड़ दिया था, जिसके बाद उन्होंने डेल कंप्यूटर कंपनी की स्थापना की। 1992 में माइकल को वर्ल्ड का सबसे यंगेस्ट CEO घोषित किया गया था। माइकल ने 1000 करोड़ डॉलर के साथ ही अपने बिजनेस की शुरुआत की और आज डेल INC दुनिया की टॉप कंप्यूटर बनाने वाली कंपनियों में से एक है। आज भी जब लोग विंडो बेस्ड कंप्यूटर खरीदने की बात करते हैं तो डेल का नाम उनकी प्रायोरिटीज या फिर प्रेफरेंस लिस्ट में जरूर होता है। क्या आप भी ऐसा करते हैं? अगर करते हैं तो हमें कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा।
Steve Jobs. आधा खाया हुआ सेब दिखने में थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन जब ये लोगो किसी कंप्यूटर या फोन पर लगा होता है तो उसके तार जुड़ जाते हैं आपकी इज्जत के साथ, आपकी पर्सनालिटी के साथ। और इसी आधे खाए हुए एप्पल कंपनी की स्थापना की थी स्टीव जॉब्स ने। स्टीव जॉब्स वो शख्स हैं जो लाखों युवाओं के लिए आइडियल पर्सनालिटी हैं। स्टीव ने अपने कॉलेज की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी थी और 1975 में एप्पल कंपनी की स्थापना की। स्टीव ने रीड कॉलेज से सिर्फ एक सेमेस्टर के बाद पढ़ाई छोड़ दी थी, लेकिन उनके अंदर बहुत लगन थी और आगे बढ़ने का जज्बा भी, जिसके दम पर स्टीव जॉब्स ने पूरी दुनिया में अपना नाम कर दिया। MattMullenweg. MattMullenweg ने 2004 में यूनिवर्सिटी ऑफ ह्यूस्टन से अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़ दी थी। आपको यकीन नहीं होगा, सिर्फ 20 साल की उम्र में उन्होंने वर्डप्रेस जैसा बड़ा सॉफ्टवेयर बना लिया था और वो प्रोग्रामिंग फील्ड में ही नौकरी तलाश रहे थे, लेकिन अच्छी नौकरी न मिलने के कारण उन्होंने अपने वर्डप्रेस को ही आगे बढ़ाने का सोचा और खुद की कंपनी की स्थापना की। आज वर्डप्रेस में दुनिया की करीब 23% वेबसाइट्स बनी हुई हैं। क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने वर्डप्रेस के जरिए अपनी वेबसाइट बनाई हुई है? अगर हाँ तो हमें जरूर लिखकर बताइएगा, और अगर नहीं बनाई है तो हम आपको बता दें कि वर्डप्रेस के जरिए एक आम इंसान भी अपनी वेबसाइट बनाना सीख सकता है। और ये इतना आसान हो पाया मैट मुलेनवेग की वजह से, जिनके पास कोई डिग्री नहीं है। MarkZuckerberg. MarkZuckerberg के बारे में शायद किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी हम आपको बताएंगे। जुकरबर्ग मेरे आइडियल पर्सन हैं और मैं हमेशा से उनके जैसा बनना चाहता हूँ। ये कहते हुए आपने कई लोगों को सुना होगा, लेकिन वो लोग जिन्होंने ये सब कहा, क्या वो ये जानते हैं कि MarkZuckerberg भी उन लोगों में शामिल हैं जिनके पास कोई डिग्री नहीं है और जो दुनिया के अमीर लोगों में गिने जाते हैं। 2004 में जुकरबर्ग ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़ दी थी और फेसबुक को बनाया, जो आज करोड़ों नहीं अरबों लोगों की फेवरेट वेबसाइट है। और हम अक्सर अपने पूरे वर्किंग आवर्स का कम से कम नहीं तो 30 to 40% time इस वेबसाइट को जरूर देते हैं। आप देते हैं या नहीं? अगर नहीं देते हैं तो भी बताइएगा, और अगर देते हैं तो फिर क्या देखते हैं ये भी हमें बताइएगा। LarryEllison. Ellison के बारे में बड़ी मजेदार बात यह है कि उन्होंने एक बार नहीं दो दो बार अपनी कॉलेज की पढ़ाई छोड़ी। पहले यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉयस से 2 साल की पढ़ाई के बाद कॉलेज बीच में छोड़ दिया। बाद में इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में एडमिशन लिया और वहां से भी मात्र एक सेमेस्टर के बाद पढ़ाई छोड़ दी। यानी कि इनकी किस्मत में पढ़ाई थी ही नहीं, क्योंकि इनकी किस्मत में थी ओरेकल।
एरिसन ने जाने माने डेटाबेस सॉफ्टवेयर ओरेकल का निर्माण किया और आज की डेट में ये डेटाबेस सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला डेटाबेस है। ओरेकल कंपनी दुनिया की टॉप कंपनियों में गिनी जाती है। तो देखा आपने किस तरह दुनिया के अमीर से अमीर लोग बिना कोई डिग्री लिए भी टॉप सक्सेसफुल लोगों की लिस्ट में शामिल हैं। और पैसा कमाना सिर्फ उन लोगों के बस की बात नहीं रह गई है जिन्होंने बहुत अच्छी पढ़ाई करी है। अगर आप किसी स्किल को जानते हैं तो भी आप खूब पैसा कमा सकते हैं। अगर आप भी हमारे इस विचार से सहमत हैं तो हमें कमेंट में जरूर लिखकर बताइएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि इस दुनिया में अभी भी बहुत सारे लाखों करोड़ों बच्चे हैं जो हमेशा ये ताने सुन सुन के बोर हो चुके हैं कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब। क्योंकि आजकल खेल कूद कर भी लोग देश का नाम रोशन कर रहे हैं और बन चुके हैं करोड़ों अरबोपति। आज के लिए बस इतना ही। एक और नए वीडियो के साथ होगी बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात। तब तक के लिए बाय बाय।